नमस्कार मेरे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। दोस्तों बहुत ही अद्भुत आप आज आज मैं आप लोगों के लिए वस्तु लेकर आया हूँ। मैं ताबीज आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ प्रोटेक्शन के और लाइफ में आगे बढ़ने के, मतलब सक्सेस कवच मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ, जो कि बहुत शानदार एक ऐसी वस्तु होती है कि जिसको प्रयोग करने से जीवन में आ रही सभी प्रकार की कठिनाइयाँ दूर हो जाती हैं। ये शुद्ध चांदी के ताबीज हैं जिनमें काला सिंदूर आप देख सकते हैं, ये काला सिंदूर है जो कि मैंने मेरे पिछले वीडियो में बताया गया है कि कितना दुर्लभ होता है। ये बहुत आसानी से नहीं मिलता है। इसके अगर ताबीज अभिमंत्रित करके ताबीज बना के पहनते हैं तो जीवन में बहुत ही प्रोटेक्शन मिलती है, स्ट्रॉन्ग प्रोटेक्शन मिलती है। जैसे काले जादू से रक्षा होती है, अगर कोई व्यक्ति बहुत बीमार है तो उसकी बीमारियां दूर होती है, कर्ज मुक्ति मिलती है। अगर आपका धन कहीं भी किसी भी रूप में कहीं फंस गया है तो उस धन को निकालने के लिए यह बहुत ही कारगर होता है। अगर धन टिकता नहीं है, धन बिल्कुल आपके पास नहीं आता है, तो ऐसी परिस्थिति में भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों इसको कालिका मंत्र से अभिमंत्रित किया जाता है क्योंकि काली तंत्र में इसका प्रयोग किया जाता है। इसको तांत्रिकी शिला या काली शिला भी बहुत सारी जगह पर कहा जाता है। ये बहुत दुर्लभ होता है और बहुत तेज हीरे की तरह ये चमकता है। ये काला सिंदूर होता है, आप देख सकते हैं ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल काला सिंदूर है जो कि चट्टानों से प्राप्त होता है। ये बहुत विलुप्त है, आज के समय में ये चीज़ बहुत विलुप्त हो चुकी है। दोस्तों काला सिंदूर का अभिमंत्रित करके यदि आप ताबीज पहनते हैं तो हर बुरी काला जादू, मेली शक्ति या कोई तांत्रिकी अभिक्रम आपके ऊपर करता है, मारण विद्या, स्तंभन विद्या या काला जादू आपके ऊपर कोई दुश्मन प्रयोग करता है तो उससे उस चीज़ का काट होता है। और ये भी देखा गया है इसका कि पलट बार करने का भी कार्य करता है। अगर व्यापार स्थल पर इससे बनाया हुआ ताबीज़ रखते हैं तो व्यापार स्थल में कभी भी नज़र दोष नहीं लगती है, भूत प्रेत बाधा, तांत्रिकी बाधा या काला जादू टोना टोटका असर उस जगह पे नहीं करते हैं। इसको व्यक्ति स्वयं अपने व्यापार स्थल पे काले कलर के कपड़े में बांध सकता है इसके चांदी के ताबीज को, या तो व्यक्ति खुद भी इसको धारण कर सकता है। यदि व्यापार में बांधेंगे तो व्यापार स्थल की पूर्ण रूप से प्रोटेक्शन होगी, यदि खुद इसका पहनेंगे तो इससे आपकी सुरक्षा होगी।
दोस्तों, तंत्र में इसको बहुत ही विशेष स्थान दिया गया है क्योंकि ऐसे चीज़ें बहुत दुर्लभ होती हैं और इसके इनके कार्य जो होते हैं वो सटीक होते हैं। अब दूसरी चीज़ मैं आपको बताता हूँ जो कि बहुत दुर्लभ बनाई हुई इंक है, स्याही है। इसको बहुत ही विधान से बनाया जाता है। इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे राजमोहिनी होती है, कामाख्या देवी सिंदूर होता है, काली हल्दी होती है, स्वर्ण भंगा होता है और स्वर्ण भस्म होती है। इसमें कई प्रकार की चीज़ों से मिला के ये वशीकरण तिलक बनाया जाता है जो कि बहुत ही दुर्लभ होता है। इसका भी अगर आप ताबीज बना के धारण करते हैं तो जीवन में सफलता बहुत तेज़ी से मिलती है। ये वशीकरण का काम करता है और इसका तिलक बनाकर भी इसका इस्तेमाल, इसका यूज़ कर सकते हैं। ये दोस्तों 50 ग्राम की मात्रा में है, लेकिन छोटे-छोटे ताबीज बनाकर इसको वीर कंकन साधना से सिद्धि करके यदि धारण किया जाता है तो जीवन में अट्रैक्शन, सम्मोहन और सुख और समृद्धि और धन आपके पीछे भागता है। ये सफल जीवन के लिए बहुत बहुमूल्य चीज़ होती है क्योंकि बहुत ही प्राकृतिक और जो रेयर तत्व होते हैं उससे इसको बनाया जाता है। आप देख सकते हैं इसमें सोलह प्रकार की चीज़ें मिली होती हैं। आप देख सकते हैं कि इसमें लाइव राजमोहिनी ये जो दिख रही है ये राजमोहिनी है। इसमें राजमोहिनी बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में मिलाई जाती है क्योंकि इसको मोहिनी विद्या से ही आ, सिद्ध किया जाता है। जो लाल आप देख रहे हैं पाउडर, ये कामाख्या देवी सिंदूर का है, चूर्ण है, जो कि पूरी तरह से अभी इसको मिलाया नहीं गया है। इसको पूर्ण तरह से मिक्स नहीं किया जाता है, इसमें अलग-अलग चीज़ें देखी जा सकती हैं। आप देख सकते हैं कि एक और राजमोहिनी है। दोस्तों, बहुत ही विलुप्त हो गई है ऐसी चीज़ें जो कि रेयर रेयर्स होती हैं, जो कि जीवन में बहुत अच्छा कार्य करती हैं। ये बहुत शानदार एक तिलक का भी कार्य करता है। आप इसको देख सकते हैं, इसकी फ्रेगनेंस, खुशबू बहुत शानदार होती है। ये 100% नेचुरल चीज़ों से बनाई जाती है। इसको वशीकरण तिलक भी कहा जाता है। यदि व्यापार स्थल पर इस चीज़ का स्वास्तिक बनाएंगे आप अपने लॉकर में या घर में तो बहुत शुभकारी माना जाता है और माँ लक्ष्मी जी का भी वशीकरण करने का कार्य करता है। दोस्तों, ये चीज़ें बहुत दुर्लभ हैं, विचित्र हैं और जीवन में आपकी हर मनोकामना पूर्ण करने का कार्य करती है। आप इन दोनों चीज़ों को मिक्स करके भी आ, ये बना सकते हैं, लेकिन छोटे-छोटे जो कण होते हैं इतने बड़े साइज़ के ये ताबीज़ में भरे जाते हैं। कम से कम पाँच ग्राम से ऊपर ये होना चाहिए। अगर पाँच ग्राम से ऊपर होगा तो ही ये काम करेगा। इस प्रकार की इसके शिला की काट करके इसको अभिमंत्रित करके चांदी के ताबीज के साथ भरा जाता है। आप चाहते हैं कि इन प्रोटेक्शन के साथ साथ शुभ चीज़ें मिलें, धन मिले, ऐश्वर्य मिले, हर जगह सक्सेस मिले, तो आप इसको भी इसमें मिला सकते हैं। दोस्तों, ऐसे पेंडेंट आप हमसे प्राप्त कर सकते हैं जो कि बहुत ही तीव्र गुणकारी होते हैं, कार्य सिद्ध करने वाले होते हैं और जीवन को सफल बनाए रखने के लिए होते हैं।
दोस्तों, ये छोटी छोटी चीज़ें, इनका प्रयोग यदि तंत्र में होता है तो ये महाशक्तिशाली गठबंधन बनाते हैं। ये इतनी शक्तिशाली होते हैं कि जीवन में सुख, समृद्धि और ऐश्वर्य भरने का कार्य करते हैं। हर प्रकार की दुख, दरिद्रता, रोग, इन सब का काट करते हैं और नाश करते हैं। दोस्तों, दुश्मन से प्रोटेक्शन के लिए और कर्ज मुक्ति के लिए सबसे अच्छी वस्तु इसको माना जाता है। ये बहुत ही प्राचीन समय से ही इन सब चीज़ों का इस्तेमाल करके जीवन से दुखों को ख़त्म किया जाता है। यदि एक फिटकरी के साथ 100 ग्राम फिटकरी के साथ 20 ग्राम यदि ये आप अपने व्यापार स्थल पे लगाते हैं तो डूबा हुआ व्यापार भी बहुत तेज़ी से चलने लगता है। यह व्यापार वृद्धि के लिए सबसे कारगर और सही और सटीक चीज़ मानी जाती है। यह माँ काली जी का प्रतिरूप होता है। दोस्तों, टोने टोटके से परेशान लोग इसका ताबीज़ ज़रूर पहन सकते हैं या निरंतर जो लोग बीमार रहते हैं, जिनको दवाइयाँ या डॉक्टर को दिखाने के बाद भी दवाइयाँ नहीं लगती है, जो लोग बहुत कमज़ोर होते हैं, जिनको बीमारियाँ घेरी रहती हैं या कुछ विशेष दिनों में तबीयत ज़्यादा ख़राब होती है, तो ऐसी परिस्थिति में इसका प्रयोग आप कर सकते हैं। यह रोग नाशक भी माना जाता है या किसी का भी बड़े से बड़ा लगाया हुआ रोगों को भी ख़त्म करने का कार्य करता है। यह हर तरह की प्रोटेक्शन करने में परिपूर्ण होता है। दोस्तों, बहुत दुर्लभ वस्तु होती है काला सिंदूर, बहुत ही कम और रेयर मिलता है। इसका सही और सटीक पेंडेंट आप धारण कर सकते हैं हमसे लेकर, जो कि आपके नाम पर आपको सिद्ध करके दिया जाएगा। दोस्तों, हमारा नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से ले सकते हैं। ये रेयर आइटम्स आप हमसे पा सकते हैं। जो हम लोग पेंडेंट देते हैं, ये भी शुद्ध चांदी का पेंडेंट होता है। बड़े छोटे आकार में आपको जैसा भी चाहिए, चौकोर डिज़ाइन चाहिए तो चौकोर भी आपको मिल जाएगा, लेकिन गोल सबसे अच्छा होता है, जो कि पहनने में आसान होता है और अच्छा भी लगता है। दोस्तों, ये सभी लाभकारी वस्तुएं हैं, तंत्र की महाशक्ति से सिद्ध की हुई चीज़ें हैं। इनका असर कभी भी खाली नहीं जाता है। ये जीवन में बहुत अच्छे इफेक्ट दिखाने का कार्य करती हैं। दोस्तों, हमारा चैनल लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। जय महाकाली।